Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं स्वाति, आपकी इंग्लिश एजुकेटर। हम पढ़ रहे हैं क्लास 7th की honeycomb एनसीईआरटी बुक। अब ये तो हम ऑलरेडी फिनिश कर चुके हैं, बात आती है MCQs की। सो, आज जो है हम स्टार्ट करने वाले हैं फोर्थ यूनिट। पहले आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे, Magnet Brains की पूरी टीम जो कि क्लास 6 से क्लास 8 को पढ़ाती है, और ये सब जो टीचर्स हैं, आपके जो फेवरेट टीचर्स हैं, इन्होंने वीडियोज़ पूरे क्रिएट कर दिए हैं अपने अपने सब्जेक्ट्स के। अब आपको पढ़नी करनी है बहुत अच्छी पढ़ाई। सारे सब्जेक्ट्स के जो वीडियोस हैं वो आप देखोगे और आप बहुत अच्छी पढ़ाई करने वाले हो, एंड that is it. फिर आपको आएंगे एकदम एक नंबर मार्क्स और आप हमें बताओगे कि ma'am we have done it, yes good job. So अब हम करते हैं स्टार्ट MCQs, लेकिन उसके पहले जो हमारा फोर्थ यूनिट है क्लास 7 का, the ashes that made trees bloom, explanation, question answers हम सब देख चुके हैं, लेकिन एक बार और हम इसकी summary पढ़ेंगे। summary से क्या होगा, चैप्टर आपका फटाक से रिवाइज हो जाएगा, and then we will start with the MCQs. Okay, so let's begin. An honest and hard working old couple lived in the good old days of the daimyos. So यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एक ऑनेस्ट और हार्ड वर्किंग ओल्ड कपल था, जो हम डायमियोज की बात कर रहे हैं, मतलब उस वक्त जो वहाँ के राजा हुआ करते थे उनको डायमियोज कहा जाता था। जो हम ये चाइनीज टेल है, एक जापानीज, सॉरी एक जापानीज टेल है something. So they had no children. अब उस ओल्ड कपल का कोई बच्चा नहीं था। So they had only a dog dog named Muko. They loved it like a child. The old farmer is a kind person. He fed the pet with fish and boiled rice. He was kind enough and gave food to the birds. अब यहाँ बात हो रही है कि वो जो ओल्ड कपल था उनके कोई बच्चे नहीं थे, उनके पास सिर्फ एक डॉग था जिसका नाम था म्यूको, और वो उसको अपने बच्चे की तरह ट्रीट करते थे। अब ये जो ओल्ड फार्मर थे ये एक बहुत ही काइंड पर्सन है। ये अपने जो पेट है, जो इनका जो डॉग है म्यूको, वो उसको फिश और बॉइल्ड राइस खिलाते थे, प्लस वो इतने ज़्यादा काइंड थे कि वो बर्ड्स को भी फीड कराते थे। One day the dog came running to the old farmer, rubbed his paws and motioned his head to some spot. तो एक बार क्या होता है, जब ये फार्मर अपने खेत में जाते हैं, इनकी राइस फील्ड्स होती हैं, तो जब ये अपने खेत में जाते हैं तो उनके साथ हमेशा म्यूको भी जाता है। सो म्यूको जो है वो उनको ड्रैग कर करके एक पर्टिकुलर स्पॉट पे लेके जाता है। Thus he led the farmer to the hidden gold. पहले तो फार्मर को लगता है कि शायद अंदर कोई फिश दबी हुई होगी जिसकी वजह से म्यूको जो है उसको डिग करने की कोशिश कर रहा है। फिर जब वो उसे डिग करते हैं तो अंदर उन्हें क्या मिलता है, a heap of gold, gold coins मिलते हैं उन्हें। They lived comfortably and very and were generous towards their neighbors. अब जो वो हैं वो लोग अब बहुत ज़्यादा पैसे वाले हो जाते हैं, एक कंफर्टेबल लाइफ जीते हैं, लेकिन वो इतने जनरस रहते हैं कि वो अपने नेबर्स को भी पैसे देते हैं।
In the same village a wicked old man and his wife lived. अब इसी जो विलेज में एक बहुत ही कनिंग विकेड मतलब जो क्रूअल कपल रहता था, ओल्ड मैन और उसकी wife. They were very jealous of the old couple. अब वो इस ओल्ड कपल से बहुत ज़्यादा जलते थे। They used to beat the dog but now they wanted to become rich. वो उस डॉग को बहुत ही ज़्यादा गंदे तरीके से ट्रीट करते थे, उसको मारते थे, उसको you know सताते थे, लेकिन अब उनको पैसा चाहिए था। अब they wanted to become rich. So they took the dog into their garden and gave him bits of fish. तो वो क्या करते हैं, अब डॉग को मतलब फुसलाते हुए अपने गार्डन में लेके आते हैं, उसको फिश के बिट्स देते हैं। The dog became afraid and did not help them in getting gold. लेकिन डॉग जो है उनको समझ में आता है ना कि कोई किस तरीके से आपको यूज़ करने के लिए आपको जो है बहला रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा अफ्रेड हो जाता है उनसे और वो उनको जो है गोल्ड के पास नहीं लेके जाता। The cruel neighbours killed the dog. अब इसमें क्या है, ये तो summary है, तो हमें पता है चैप्टर में क्या हुआ था। वो जो डॉग है वो नहीं जाना चाहता, ये लोग ड्रैग कर करके उसको लेके जाते हैं और वहाँ जाने के बाद डॉग क्या करता है, वो एक मरी हुई किटन को डिग करवा देता है जिसकी बहुत ज़्यादा स्मेल आती है। तो वो इतना गुस्सा हो जाते हैं उस डॉग से कि उस डॉग को वहीं किल कर देते हैं और वहीं पर उसको गाड़ देते हैं। At night, the spirit of the dog came into farmer's dream and told him to cut down the pine tree and make a mortar and a mill from it. अब इधर पे क्या होता है, जब उसके मालिक को पता चलता है, म्यूको के जो you know old couple जो होते हैं, जो काइंड ओल्ड कपल होते हैं, जब उन्हें पता चलता है तो वो बहुत ज़्यादा सैड हो जाते हैं। तो जो ओल्ड फार्मर होता है वो उसकी मौत पे अपना दुख दिखाने के लिए जहाँ पे उसको गाढ़ा होता है वहीं जाता है। वहाँ पे एक पाइन ट्री भी होता है। तो जब वो वहाँ पे रोते रोते वहीं जो है सो जाता है तो उसके सपने में म्यूको की आत्मा आती है और वो क्या कहती है कि ये जो पाइन का ट्री है ना, इसको तुम काट लो और इससे एक मोटार बनाओ और मिल बनाओ। मोटार और मिल क्या होता है, एक बड़ा सा बोल जैसा होता है और उसको कूटने के लिए, जैसे राइस की जो पेस्ट्री बनती है तो राइस को कूटने के लिए आप उसमें कूटते हो। तो उसने बोला इससे एक मोटार बनाओ और एक मिल बनाओ। अब क्या होता है, न्यू ईयर्स आता है तो वो मोटार और मिल में सोचते हैं चलो हम राइस पेस्ट्री बनाते हैं। When they started making pastry in mortar and bean sauce from mill, these turned into gold. अब क्या होता है, जैसे ही वो राइस पेस्ट्री बनाते हैं मोटार में और बीन सॉस बनाते हैं, तो जब वो बन जाता है सब कुछ सोने में कन्वर्ट हो जाता है। Everything turns into gold. Thus the farmer got gold. इस तरीके से वो वापस रिच हो जाते हैं। The cruel neighbours saw it and asked for mortar and mill. अब जो क्रूअल जो उनके नेबर्स होते हैं वो सब खिड़की से देख लेते हैं कि अरे बाप रे, इनके पास तो बड़ा पैसा आ रहा है। तो वो बोलते हैं हमें भी ये मोटार और मिल चाहिए। अब ये तो काइंड होते हैं तो ये बोलते हैं ठीक है ले जाओ। They did the same but their pastry and sauce turned into worms. अब उन्होंने भी क्या किया, पूरा वैसा ही किया, लेकिन जो उनकी राइस पेस्ट्री और जो उनका बीन सॉस था, instead of turning into gold वो जो है कीड़ों में कन्वर्ट हो जाते हैं, वर्म्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। They destroyed the mill borrowed from the old couple and burnt it. अब उन्हें इतना ज़्यादा गुस्सा आता है कि वो उसको पूरा आग में झोंक देते हैं, जला देते हैं उसको।
The spirit of the dog came into farmer's dream and told to take ashes of the mill and sprinkle them on withered trees and they would bloom again. अब क्या होता है, वापस से उस डॉग की आत्मा उनके सपने में आती है और बोलती है तुम्हारे जो नेबर्स हैं उन्होंने उस मिल को, उस मोटर को जला दिया है, तो उसकी जो ऐश है ना, तुम उस ऐश को लेके आ जाओ और उस ऐश को जब भी तुम किसी सूखे हुए पेड़ पे स्प्रिंकल करोगे तो वो पूरा जो है खिल उठेगा। The old man did so and the withered tree bloomed. तो ओल्ड मैन ने ऐश लेके आया वो और उसने उस ट्री पे जो है जैसे ही उस ऐश को छिड़का तो वो पूरा ब्लूम कर गया। Soon the kind old man heard that Lord Daimyo was to pass near the village. He set out to see him taking his basket of magic ash along. अब क्या हुआ, उसको तभी पता चला कि वहाँ के जो राजा जो डायमिको हैं उनका पूरा प्रोसेशन वहाँ से निकलने वाला है। इसका मतलब जो पूरे उनके साथ उनके जो है आगे पीछे प्रोसेशन का मतलब होता है उनकी जो पूरी ट्रेन चलती है एक साथ, जिसमें उनके साथ बहुत सारे सिपाही होते हैं आगे पीछे, तो वो पूरे वहाँ से वो प्रोसेशन निकलने वाला है। तो वो क्या करते हैं, एक बास्केट में अपनी मैजिक ऐश लेते हैं और चल देते हैं। He set out to see him taking his basket of magic ash along. He climbed a withered cherry tree that stood by the wayside. अब क्या होता है, उस वक्त रूल होता था कि जब भी डायमिको जो है आपके सामने से गुजरेगा, you have to kneel down, आपको अपने घुटनों पे बैठ के झुकना है, आप अपना सर ऊपर नहीं कर सकते। तो ये क्या करते हैं, एक सूखा हुआ चेरी ट्री होता है उसके ऊपर चढ़ जाते हैं अपनी मैजिक ऐश लेके, जहाँ से वो डायमिको की जो पूरा प्रोसेशन है वो गुजरने वाला है। When the Daimyo's, Daimyo's, Daimiko बोल रही हूँ, Daimyo's procession drew near, अब जैसे ही डायमियो का जो प्रोसेशन होता है वो पास आता है, he scattered a pinch of ashes over the tree and it burst into blossom. तो वो क्या करते हैं, वो थोड़ा सा जो ऐश होता है उसको उस ट्री पे छिड़कते हैं। जैसे ही वो उसको उस पर स्प्रिंकल करते हैं वो पूरा जो है ब्लॉसम कर जाता है, वो पूरा पेड़ जो है वो खिल जाता है। Daimyo's, Daimyo saw this wonder and rewarded the kind old farmer. Daimyo, Daimyo जैसे इसको देखते हैं तो बहुत खुश हो जाते हैं और उस फार्मर को काफ़ी सारे गिफ्ट्स और पैसा देते हैं। This time again the wicked couple tried to do the same thing. अब यहाँ पे भी वो जो विकेड कपल है उसको पता चलता है कि उन्होंने ऐसा किया था, उनके घर में तो ऐश होती ही है वो वाली, तो उनको लगता है इस बार वो ये काम करेंगे। As the greedy old man sprinkled the ashes on the withered tree, अब क्या होता है, ये जो है ये भी जाते हैं पेड़ के ऊपर चढ़ जाते हैं, जहाँ से डायमियो का प्रोसेशन निकलने वाला होता है वहाँ जाते हैं और उस ऐश को लेते हैं और स्प्रिंकल कर देते हैं। अब instead of blooming the tree it blew with the wind and caused trouble to Daimyo and his wife. अब वो जो ऐश होती है वो उस पेड़ को कहीं से कहीं तक ब्लॉसम नहीं करती, इंस्टेड हवा के साथ वो उड़ जाता है और डायमियो, उसकी वाइफ और पूरे प्रोसेशन में जितने लोग होते हैं सबकी आंख में नाक में चला जाता है।
Daimyo, due to this their behaviour, Daimyo got upset and punished the greedy neighbour. अब डायमियो को बहुत गुस्सा आता है और वो इसको पिटवा देते हैं, मतलब वो उसको पनिश करते हैं। He was beaten badly and left on the road. He died in the mud. उनको, उसको बहुत बुरी तरीके से उसकी पिटाई होती है, उसके बाद उसको मरने के लिए जो है रास्ते में छोड़ दिया जाता है और वहीं पे मिट्टी में ही उसकी मौत हो जाती है। The kind old man and his wife lived a happy long life. लेकिन जो काइंड ओल्ड कपल था वो जो है वो बहुत खुशी-खुशी अपनी पूरी लाइफ स्पेंड करते हैं। Now this was the summary of the ashes that made trees bloom. और ये चैप्टर हमको क्या सिखाता है? That we should have kindness inside our heart, not jealousy, right? अब इस पे बेस्ड हम स्टार्ट करने वाले हैं MCQs. So let's begin. The neighbors hoped that the dog would find dash for them. Neighbors को क्या लगा था कि ये जो डॉग है वो उनके लिए क्या ढूंढेगा? Treasure. That's the right answer. First answer ही है ट्रेजर, मतलब खजाना, not diamonds, not money, not jewels. The answer is treasure. Okay, पहला आंसर। सेकंड क्वेश्चन है, instead of the treasure, treasure they found. अब उन्हें ट्रेजर तो मिला नहीं, क्या मिला था उनको? A box? No. A dead kitten? Yes. उन्हें एक मरी हुई किटन मिली थी, which was smelling really bad. A snake, a bag, nothing. उनको क्या मिला था? एक मरी हुई किटन मिली थी। Next is the farmer was lovable. जो फार्मर था वो बहुत ज़्यादा लवेबल था। क्यों था? Because he was kind. Yes. Man could ever be, the dog gave him gold, the neighbors helped him. No, the farmer was lovable because he was kind. Next is when the pastry was ready. अब अब जब ये पेस्ट्री जो है वो रेडी हो गई, it turned into gold coins. That's the right answer. It got burnt into ashes. No. Fireplace को उन्होंने साफ कर दिया. नहीं. The neighbors called him. No. Answer is it turned into gold coins. वो गोल्ड कॉइन्स में कन्वर्ट हो गए. Mourning took place when the, अब मोर्निंग करने लग गए। मोर्निंग कब किया उन्होंने, मतलब दुख शोक कब मनाया उन्होंने? जब डॉग ने भौंका? No. Dog followed the master, जब डॉग मास्टर के पीछे जा रहा था? नहीं। व्हेन द डॉग फेंटेड, मतलब डॉग बेहोश हो गया? नहीं। The answer is when the dog died, जब उनकी डॉग की डेथ हो गई तब वो शोक मना रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Thus the mill was turned. अब ये जो मिल था ये किस चीज में टर्न हो गया? It was turned into ashes? No. Upside down, to hit it hard, into pieces. किस में हो गया था? The mill was turned into ashes. जब उन लोगों को गुस्सा आया नेबर्स को तो उन्होंने उसको जला दिया और पूरा मिल किस में टर्न हो गया? एशेस में।
The dog spirit haunted him. The word haunted means, अब ये जो बोला हुआ है कि जो डॉग की स्पिरिट ने उन्हें हॉन्ट किया, हॉन्ट का मतलब क्या होता है? हॉन्ट का मतलब होता है डराना, किसी को परेशान करना। The answer will be here not killed, advice नहीं किया, फॉलो नहीं किया, ट्रबल किया। What will be the answer? Troubled. Next is the high road near the village was in the news because of. अब ये जो विलेज के पास जो हाई रोड थी वो इतना न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि वहाँ से डायमियो का प्रोसेशन गुजरने वाला था। नए नए कंस्ट्रक्शन की वजह से नहीं, कोई ग्रैंड सेलिब्रेशन हो रहा था नहीं। The visit of daimyo, yes, वहाँ पे डायमियो का प्रोसेशन निकलने वाला था, उनकी विजिट थी इसीलिए। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Daimyo was delighted to see. Daimyo क्या देख के बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे? The old man, no. The cherry tree, नहीं। The ashes, no. The answer is the cherry tree blossom. Cherry tree अगर आप लिखोगे तो आंसर गलत क्यों होगा? क्योंकि चेरी ट्री को देख के खुश नहीं हुए थे वो, बट जब मैजिक ऐश उसके ऊपर स्प्रिंकल किया तो जिस तरीके से चेरी ट्री, चेरी ट्री पूरा ब्लूम हो गया, उससे देख के खुश हुए थे। तो do not get confuse in A and C. So हमारा आंसर क्या हो जाएगा? A. Next is the dog's master. अब जो डॉग के मास्टर थे उनको गिफ्ट्स मिले, मिले थे, बिल्कुल मिले थे। He was invited to the castle, yes, king ने उन्हें इनवाइट भी किया था। Was thanked by the king, king ने उन्हें थैंक यू बोला था, ऑफ कोर्स। तो ऑल ऑफ द अबव। सो जो डॉग के मास्टर थे उनके साथ किंग ने बहुत अच्छा बिहेव किया था। ही गेव हिम गिफ्ट्स, उन्होंने उन्हें कैसल इन्वाइट किया और उन्हें थैंक यू भी बोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है द ग्रीडी नेबर। अब ये जो ग्रीडी नेबर थे उनको अवार्ड रिवॉर्ड मिला क्या? कोई नहीं मिला। He was invited to the castle, no. He was beaten to death, yes. जो ग्रीडी नेबर थे उनको मार, मतलब उनको इतना मारा कि वो मर गए थे। तो यहाँ पे क्या हुआ? Was beaten to death. Next question है the moral of the story is that one should not be. Moral of the story ये है कि किसी भी आदमी को क्या नहीं होना चाहिए? शॉर्ट टेम्पर्ड, मतलब जिसको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, सेल्फिश जो सिर्फ अपने बारे में सोचता है, जेलस, उसको जेलस नहीं होना चाहिए, उसके अंदर जलन नहीं होनी चाहिए, और kind, no. So the answer क्या हो जाएगा इसका बताओ? कि किसी भी इंसान को जेलस नहीं होना चाहिए जैसे कि उसके नेबर्स थे। So the answer is C, jealous. Next is the dash of the old couple was responded well by the dog. तो जो ओल्ड कपल ने क्या दिया था डॉग को जिसकी वजह से डॉग ने इतने अच्छे से रिस्पॉन्ड किया? मिजरी, बहुत पेन दिया था, बिल्कुल नहीं। प्यार दिया था, यस। वेल्थ, वेल्थ तो उनके पास खुद नहीं थी, उन्होंने नहीं दिया। हेल्थ नहीं, क्या दिया? लव दिया था।
So the answer is love. Next question is, When the dog was scratching at a place, the old man thought there must be dash buried. So जब डॉग जो है अपने मास्टर को लेके गया और वो अगेन एंड अगेन उसे ड्रैग करके एक जगह डिग करने की कोशिश कर रहा था, तो ओल्ड मैन को क्या लगा था कि ज़रूर वहाँ पे क्या दबा हुआ होगा? A fish. That is the right answer कि शायद अंदर कोई फिश होगी। सीड नहीं, पाइल ऑफ गोल्ड नहीं, नाइफ नहीं, उन्हें क्या लगा था कि अंदर कोई फिश होगी। Next is the wicked couple was dash the dog. The wicked couple was, अब वो जो विकेड कपल था वो कभी भी डॉग से अच्छे से बात करता था या अच्छे से ट्रीट करता था? बिल्कुल नहीं करता था। सो रिवेंजफुल थे वो उससे, मतलब उससे बदला लेना चाह रहे थे? नहीं। वो उसको मारना चाह रहे थे, जेलस थे? नहीं। They were insensitive towards the dog. Remember this thing. हमारा आंसर क्या होगा? दे वर इनसेंसिटिव, मतलब वो उसके लिए बिल्कुल भी दया नहीं थी, उनके अंदर कोई कंपैशन नहीं था। So the answer will be B. Next is the old man came under the pine tree. जो ओल्ड मैन थे वो पाइन ट्री के अंडर में आए। क्यों आए थे, क्यों गए थे वो पाइन ट्री के अंडर में? Because his dog was dead. अब वो बहुत ज़्यादा दुखी थे और वहीं उनके डॉग की जो बॉडी थी वो अंदर बरीड थी, इसीलिए to mourn the death of his dog, जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है, that is the right answer. वो अपने डॉग की मौत का शोक मनाने गए थे वहाँ पे। So A will be the right answer. Next is during the new year the rice pastry turned out to be. अब न्यू ईयर में जो राइस पेस्ट्री जब ओल्ड कपल ने बनाई, जो हमारे काइंड ओल्ड कपल थे डॉग के मास्टर, तो ये राइस पेस्ट्री किस चीज़ में कन्वर्ट हो गई थी? डिलिशियस फूड में? नहीं। वेस्ट में, कचरे में? बिल्कुल नहीं। A heap of gold coin, yes, वो एक हीप ऑफ गोल्ड कॉइन में कन्वर्ट हो गई थी। Poisonous food? No. So what will be the right answer? Answer is C. Next is the boiled rice of wicked people turned into. अब ये जो विकेड पीपल थे, जो विकेड ओल्ड कपल था, इनका जब इन्होंने राइस पेस्ट्री बनाया तो क्या वो गोल्ड कॉइन्स में कन्वर्ट हुआ था? नहीं। वो डिलिशियस फूड में या ब्राउन राइस में कन्वर्ट हुआ? नहीं। They it was all turned into lumps of foul mass of worms, कीड़ों में कन्वर्ट हो गया था, वर्म्स में कन्वर्ट हो गया था। Next is the old man collected the dash and dash over the cherry tree. अब ओल्ड मैन ने क्या कलेक्ट किया और क्या चेरी ट्री के ऊपर किया था? So he manure and spread? नहीं। ड्राइड लीव्स, उन्होंने ड्राइड लीव्स कलेक्ट करी थी? नहीं। Ash? Yes, the answer is उन्होंने ऐश कलेक्ट करके उसको स्प्रिंकल कर दिया था, छिड़क दिया था। So the answer will be C. Next is when daimyos pass through everyone had to. जब भी डायमियो गुजरते थे तो सबको क्या करना पड़ता था?
उनको बड़े-बड़े जो है स्लोगन शाउट करने पड़ते थे? नहीं। वेव करना पड़ता था? नहीं। उनको गुड बाय करना होता था? नहीं। What is the answer? उनको नील डाउन करना था और अपना सर झुकाना होता था रिस्पेक्ट के लिए। So answer will be A. Next is Demio was pleased when the old man sprinkled ash over the cherry tree. क्यों? डेमियो बहुत खुश हो गए थे जब ओल्ड मैन ने जो ट्री है उसके ऊपर ऐश स्प्रिंकल किया। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि वो जो पूरा ऐश के कारण, जो मैजिकल ऐश था उसके कारण चेरी ट्री जो था वो ब्लॉसम हो गया था। So it blinded the enemy, उससे जो है उनकी जो पूरी जो एनिमी थी वो अंधी हो गई? बिल्कुल नहीं। ही कुड ईट चेरी, उन्हें लगा वाह इतने सारे चेरी आ गए अब मैं खा सकता हूँ, ऐसा भी नहीं हुआ था। The withered tree blossomed. Withered मतलब क्या होता है? एक ट्री जिसपे कुछ नहीं है, जो एकदम सूख चुका है, जैसे विंटर्स में यूजुअली होता है। तो विदर्ड ट्री पूरा ब्लॉसम कर गया था। So the answer will be C. Okay, C will be the answer. Next is the suitable theme of the story is. इस स्टोरी की थीम क्या होनी चाहिए? बी काइंड टू एवरीबडी हो सकता है, डोंट बी जेलस ये भी हो सकता है, गुड डीड्स आर रिवॉर्डेड ये भी हो सकता है, none of these. What will be the answer? The main answer is good deeds are rewarded. अगर आप अच्छा काम करते हो तो आपको अच्छा ही मिलता है। This is the right answer. Okay, next is what did the neighbours do? अब नेबर्स ने क्या किया था? They took the dog to the garden, वो डॉग को गार्डन में लेके गए थे। Went to the neighbours house, वो नेबर्स के घर गए थे। Took a spade to dig, वो एक स्पेड लेके गए थे। एंड लिट द फायर, क्या किया था उन्होंने? वो डॉग को लेके गए थे गार्डन में। Where did they take him? To the garden. Next is coaxed का मतलब क्या होगा? कोक्स्ड का मतलब क्या होता है? परसुएड करना, मतलब जैसे किसी को कोक्स करना मतलब उसको बहलाना फुसलाना अपने आप पास लेके आने के लिए। Next is which crop the old man use to sow in his fields. जो ओल्ड मैन थे वो अपनी फील्ड में कौन सा क्रॉप लगाते थे? It was rice, wheat, maize और बार्ली। बहुत इजी आंसर है, rice. What is the answer? Rice के क्रॉप लगाते थे। What did the farmer take with him to the fields? जो फार्मर थे वो अपने साथ फील्ड में क्या लेके गए थे? कुछ एक स्पेड लेके गए थे, कुछ पेपर्स लेके जाते थे, लेबर्स को जा, लेबरर्स को लेके जाते थे, वो स्पेड लेके जाते थे। स्पेड का मतलब क्या होता है? फावड़ा, जिससे आप खोदते हो। The quality of feasting and sharing with neighbours shows the farmers. So यहाँ पे जो था कि जैसे उन्हें पैसे मिले तो ये नहीं था कि ये पूरा पैसा हम अपने आप के लिए रख लेंगे। उन्होंने नेबर्स के साथ शेयर किया, उन्होंने दावत दी, बहुत बड़ी बड़ी दावत दी। तो इससे क्या पता चलता है दैट फार्मर जो थे वो काइंड थे या जेनरस थे, उनकी गुडनेस के बारे में पता चलता है। द आंसर इज काइंडनेस, कि वो काइंड थे, बहुत ज़्यादा उनके अंदर काइंडनेस थी।
Next is which part of speech is plentifully. Part of speech का मतलब हम बात कर रहे हैं नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब या एडजेक्टिव या प्रीपोजिशन, कंजंक्शन, इंटरजेक्शन। तो ये इनमें से प्लेंटीफुली, प्लेंटीफुली जो है ये एक एडवर्ब है। क्या है ये? एडवर्ब है। Next is take the ashes of the mill, sprinkle them on the withered trees and they will bloom again, said the dog spirit. तो यहाँ पे मिरेकल ऑफ एशेज जब जब डॉग ने बोला इसको लो और इसको ट्रीज पे डालना और वो एकदम ब्लूम हो जाएगा, तो ये जो मिरेकल था एशेज का वो किस चीज़ पे ट्राई किया गया था? मिल पे नहीं, विदर्ड ट्रीज पे? Yes, the answer is withered trees पे ट्राई किया गया था। नेक्स्ट है the wind blew the fine dust in the noses and eyes of the daimyo and his wife. The greedy neighbour threw ashes. जो ग्रीडी नेबर था उसने क्या किया था? उसने ये ऐश किसके ऊपर डाली थी? चेरी ट्री के ऊपर, विदर्ड चेरी ट्री के ऊपर या विदर्ड पाइन ट्री के ऊपर? कहाँ डाला था उसने? विदर्ड चेरी ट्री के ऊपर डाला था। Okay, the result was tree blossom कर गया था? नहीं। The tree did blossom partially, थोड़ा ब्लॉसम हुआ, थोड़ा नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं। Sneezing and choking made daimyo and his wife uncomfortable. खांसने और छींकने की वजह से डायमियो और उनकी जो वाइफ थी वो बड़े अनकंफर्टेबल हो गए। That is the answer, C is the answer. Okay, next is the action of the wicked neighbour also spoiled. अब ये जो विकेट नेबर का जो एक्शन था इसने क्या स्पॉइल किया? The pomp and dignity of the procession. ये जो प्रोसेशन जा रहा था उसकी शान और शौकत जो होती है उसको पूरा उसने खराब कर दिया था। So that is the answer, A हमारा आंसर है, right. And here we are done with the chapter. Thank you so much everyone for watching this video. I hope आपके MCQs खत्म हो गए होंगे और आपको मैक्सिमम चैप्टर हमने इसमें ऑलमोस्ट पूरा चैप्टर कवर कर लिया है। कोई भी डाउट होता है you can always ask in the comment section. अब ये सारे वीडियोस के लिए you can visit our website magnet brains dot com, जहाँ पे you just have to select the class. As per the class आप सब्जेक्ट सेलेक्ट करोगे जिसमें है class 7th English honeycomb. अब इसमें जब आप जाओगे तो MCQs का एक टैब होगा, आप उस पर क्लिक करोगे, चैप्टर वाइज आपके वीडियो स्टार्ट हो जाएंगे। That is it, very simple. Okay, thank you once again for watching this video. I hope you liked it. If you did, do not forget to like, subscribe and share. Take care. Bye.